हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar gk tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग भारत के यवन राज्य, शक एवं शासक के महत्वपूर्ण प्रश्नों को इस वीडियो में देखेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा चैनल bihar gk tricks सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, भारत में सोने के सिक्के सर्वप्रथम किसने जारी किए थे? तो याद रखेंगे, भारत में सोने के सिक्के सर्वप्रथम इंडो ग्रीक ने जारी किए थे। किसने? इंडो ग्रीक ने। भारत में सोने के सिक्के सर्वप्रथम इंडो ग्रीक शासकों ने जारी किया था। इन्हें हम हिंद यवन के नाम से भी जानते हैं। भारत में सबसे अधिक शुद्ध सोने के सिक्के कुषाण काल में जारी किया गया था, तो वही सबसे अधिक सोने के सिक्के गुप्त काल में जारी किए गए थे। तो याद रखेंगे, जब सबसे शुद्ध बोला जाएगा तो कुषाण काल आएगा और सबसे अधिक बोला जाएगा तो गुप्त काल आएगा। और तो और जो सबसे पहले बोला जाएगा तो इंडो ग्रीक शासकों के काल में माना जाएगा। अब नेक्स्ट प्रश्न है, अगले प्रश्न में आपको मिलान करना है, तो आप लोग प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़कर इसका मिलान कर लें। तो आइए चलते हैं इसके सही कोड को जानते हैं। यदि आपको और समय चाहिए तो वीडियो को पॉज कर लें। तो आइए चलते हैं इसके सही कोड को जानते हैं। तो इसका सही कोड है ऑप्शन ए। अब आइए चलते हैं इसके विस्तार को पढ़ते हैं। ताम्रलिपि बंगाल के समुद्र तट पर स्थित है, वहीं बेरीगाजा गुजरात के समुद्र तट पर स्थित है। बारा बरिकम सिंधु बेसिन के तट पर स्थित है। सोपारा महाराष्ट्र के समुद्र तट पर स्थित है और अरिकामेडु तमिलनाडु के समुद्र तट पर स्थित है। भारत के पश्चिमी तट पर स्थित बंदरगाह बेरीगाजा सर्वाधिक प्राचीन एवं बड़ा प्रवेश द्वार था। पश्चिमी एशिया का अधिकांश व्यापार इसी बंदरगाह से हुआ करता था। बेरीगाजा को हम भारुक कच्छ या फिर भरूच के नाम से भी जानते हैं। पश्चिमी तट पर प्रसिद्ध नगर थे सोपारा एवं कल्याण। अरिकामेडु से रोमन बस्ती के विषय में जानकारी मिलती है जो व्यापारिक केंद्र के रूप में प्रसिद्ध थी। अरिकामेडु को Periplus of the Erythraean Sea में पेडोक नाम से संबंधित किया गया है। दक्षिण का बंदरगाह कावेरीपत्तनम एक नगर के रूप में विकसित है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, रुद्र दमन प्रथम के बारे में आपको बतलाना है तो इसका सही उत्तर ऑप्शन डी, अर्थात दूसरी शताब्दी के पूर्वार्ध में संबंधित था। वहीं दूसरा है, मौर्य काल में प्रसिद्ध सुदर्शन झील की मरम्मत का श्रेय रुद्रदामन प्रथम के समय ही किया गया था और इसने संस्कृत में सबसे लंबा शिलालेख पारित किया है। अब आइए चलते इसके विस्तार को पढ़ते हैं। रुद्रदामन प्रथम दूसरी शताब्दी के पूर्वार्ध से संबंधित था। मौर्य काल में प्रसिद्ध सुदर्शन झील की मरम्मत का श्रेय उसी को ही दिया जाता है। इसने संस्कृत में सबसे लंबा शिलालेख पारित किया था। पश्चिमी भारत के सौराष्ट्र प्रांत में स्थित सुदर्शन झील को मरम्मत कराने का श्रेय शक राजा रुद्रदामन प्रथम के अधिकारी सुविशाख को जाता है। रुद्रदामन प्रथम का गिरनार अभिलेख संस्कृत में लिखा सबसे लंबा एवं बड़ा अभिलेख है। अब अगला प्रश्न है, किस भारतीय प्रदेश में रोमन साम्राज्य के साथ भारतीय व्यापार को शामिल किया गया? तो इसका उत्तर है दक्षिणी भारत में। भारतीय प्रदेश दक्षिणी भारत के रोमन साम्राज्य के साथ भारतीय व्यापार को शामिल किया गया था। सर्वप्रथम रोमन साम्राज्य के साथ व्यापारिक संबंध दक्षिण के तमिल राज्यों ने स्थापित किया था। अब अगला प्रश्न है, इनमें से किसने यह विलाप किया कि सोने और चांदी की ठोस ईंटें रोमन साम्राज्य से भारत में बह रही है? तो किसने कहा था? तो इसका उत्तर है बी, प्लिनी द एल्डर ने। प्लिनी और द एल्डर ने। प्लिनी ने यह विलाप किया था कि सोने और चांदी की ठोस ईंटें रोमन साम्राज्य में भारत में बह रही है। भारतीय मलमल की रोम में बड़ी मांग थी। भारतीय व्यापारी चीन से रेशम क्रय करके उसे रोम साम्राज्य को निर्यात करते थे। यह निर्यात के बदले में भारत को रोम से बड़ी संख्या में सोने एवं चांदी के सिक्के प्राप्त होते थे। इस तरह रोमन धन को भारत आने पर प्लिनी ने दुख व्यक्त किया था।
अब अगला प्रश्न है, इनमें से किसने पहले उत्तर पश्चिमी भारत पर आक्रमण कर शासन किया? तो इसका उत्तर है बैक्ट्रेन ग्रीक ने। सबसे पहले बैक्ट्रेन ग्रीक ने उत्तर पश्चिमी भारत पर आक्रमण कर शासन किया था। बैक्ट्रेन ग्रीक को हम हिंद यवन या फिर इंडो ग्रीक के नाम से भी जानते हैं। भारतीय इतिहास में यूनानी को यवन के नाम से पुकारा गया है। यवन आक्रमणकारी डेमेट्रियस ने एक सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में पंजाब एवं सिंध पर अधिकार करके भारत में हिंद यवन राज्य की स्थापना किया था। इसने शासल सॉरी साकल को अपनी राजधानी बनाया। शाकल वर्तमान समय में पंजाब में स्थित है। अब अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा मौर्य शासक पश्चिम एशिया के ग्रीक शासक सेल्यूकस निकेटर के साथ व्यवहार वैवाहिक मेल के रूप में आया? तो इसका उत्तर है ए, चंद्रगुप्त मौर्य के साथ। मौर्य शासक चंद्रगुप्त मौर्य ने पश्चिम एशिया के ग्रीक शासक सेल्यूकस निकेटर के साथ वैवाहिक मेल के रूप में आया था। सेल्यूकस निकेटर ने अपनी पुत्री कार्नेलिया, जिसे हम हेलेना के नाम से भी जानते हैं, की शादी चंद्रगुप्त मौर्य के साथ किया था। इस विवाह के फलस्वरूप चंद्रगुप्त मौर्य को काबुल, कंधार, हेरात एवं मकरान का प्रदेश दहेज के रूप में मिला था। अब अगला प्रश्न है, कब और किसने शक युग प्रारंभ किया था? तो इसका उत्तर है कनिष्क ने अठहत्तर ईस्वी में। अठहत्तर ईस्वी में कनिष्क ने शक युग प्रारंभ किया था। कनिष्क कुषाण वंश का शासक था। इसने गद्दी पर बैठने के उपलक्ष्य में अठहत्तर ईस्वी में शक संवत प्रारंभ किया था। कनिष्क की दो राजधानियां थी, एक मथुरा और दूसरा पेशावर। पेशावर को ही हम पुरुषपुर के नाम से भी जानते हैं। यहाँ कनिष्क ने संघाराम नामक बौद्ध विहार का निर्माण करवाया था। अब अगला प्रश्न है, मेनांडर जो मिलिंद नाम से भी जाना जाता है, किस विदेशी राजवंश से संबंधित है? तो इसका उत्तर है इंडो ग्रीक राजवंश से।
मेनांडर, जो मिलिंद के नाम से भी जाना जाता है, यह इंडो ग्रीक राजवंश से संबंधित था। बौद्ध भिक्षु नागसेन ने इसे बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था। किसने? नागसेन ने। अब अगला प्रश्न है, इनमें से किस शासक ने बहुचर्चित सिल्क रूट को नियंत्रित किया और उसके द्वारा लाए गए राजस्व लाभ प्राप्त किया था? तो इसका उत्तर है कुषाण ने। कुषाण शासक ने बहुचर्चित सिल्क रूट को नियंत्रित किया और उसके द्वारा लाए गए राजस्व से लाभ प्राप्त किया था। मध्य एशिया से गुजरने वाला वह व्यापारिक मार्ग जो चीन को पश्चिम के एशियाई भूभागों एवं रोमन साम्राज्य से जोड़ता था, को सिल्क मार्ग अथवा रेशम मार्ग के नाम से जाना जाता था। भारतीय व्यापारी चीन से रेशम क्रय अर्थात खरीदकर उसे रोम साम्राज्य को निर्यात किया करते थे। अब अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न में आपको मिलान करना है तो आप लोग प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़कर इसका मिलान कर लें। तो आइए चलते हैं इसके सही कूट को जानते हैं। तो इसका सही कूट है ऑप्शन सी। अब आइए चलते हैं इसके विस्तार को पढ़ते हैं। सातवाहन शासक सातकर्णी प्रथम की रानी नाग नयिका के नाना घाट अभिलेख से सातकर्णी प्रथम के विषय में जानकारी मिलती है। सातवाहन शासक गौतमी पुत्र सातकर्णी के विषय में जानकारी उसकी मां बलश्री के नासिक अभिलेख से मिलती है। शक शासक रुद्रदामन प्रथम के विषय में हमें जानकारी जूनागढ़ अभिलेख से मिलती है। चंदी वंश के राजा खारवेल के विषय में हमें जानकारी हाथी गुम्फा अभिलेख से मिलती है और खारवेल कलिंग का राजा था। अब अगला प्रश्न है, इनमें से कौन माध्यमिका स्कूल ऑफ दर्शन शास्त्र का संस्थापक था? तो कौन था? तो इसका उत्तर है नागार्जुन। नागार्जुन माध्यमिका स्कूल ऑफ दर्शन शास्त्र का संस्थापक था। नागार्जुन कनिष्क के दरबार में था। इसकी तुलना मार्टिन लूथर से की जाती थी। इसे भारत का आइंस्टीन कहा जाता था। अब अगला प्रश्न है, किसके शासन में उत्तर पश्चिम से भारत में आकर सेंट थॉमस ने ईसाई धर्म को बढ़ाया? तो इसका उत्तर है गोंडो फर्निस।
गोंडोफर्निस के शासन में उत्तर पश्चिम से भारत में आकर सेंट थॉमस ने ईसाई धर्म को बढ़ाया। पार्सियन को भारतीय साहित्य में पहलव के नाम से पुकारा गया है। पहलव राजवंश के संस्थापक माउस था। पहलव राजवंश का सबसे प्रसिद्ध शासक गोंडोफर्निस था। अब अगला प्रश्न है, भारत और पश्चिम एशिया में मानसून मार्ग की खोज किसने की? तो भारत और पश्चिम एशिया में मानसून मार्ग की खोज हिप्पापलस ने की थी। हिप्पालस ने भारत और पश्चिम एशिया में मानसून मार्ग की खोज हिप्पालस ने किया था। ईसा की पहली सदी करीब छियालीस से सैंतालीस ईस्वी में हिप्पालस नामक एक यूनानी नाविक द्वारा अरब सागर में चलने वाली मानसूनी हवाओं का पता लगाने से भारत का पश्चिम एशिया के बंदरगाहों से व्यापार और अधिक सुगम हो गया, अर्थात सरल हो गया। अब अगला प्रश्न है, किस वंश के शासक को ने क्षत्रप प्रणाली का प्रयोग किया? तो इसका उत्तर है शकों ने क्षत्रप प्रणाली का प्रयोग किया था। शक वंश के शासकों ने क्षत्रप प्रणाली का प्रयोग किया था। शक शासकों में उज्जैन के शक शासक रुद्रदामन प्रथम सबसे प्रधिक सॉरी सबसे प्रसिद्ध शक शासक था। रुद्रदामन प्रथम का गिरनार अभिलेख संस्कृत में लिखा हुआ सबसे लंबा एवं बड़ा अभिलेख है। पहले अभिलेख प्राकृत भाषा में लिखे जाते थे, लेकिन शक शासक रुद्रदामन प्रथम ने संस्कृत में अभिलेख लिखने की परंपरा को प्रारंभ किया था। अब अगला प्रश्न है, किस राजा के शासनकाल में ईसाई धर्म प्रचारक सेंट थॉमस भारत आया? तो इसका उत्तर है गोंदो फर्निस के शासनकाल में। गोंदो फर्निस के शासनकाल में ईसाई धर्म प्रचारक सेंट थॉमस भारत आया था। भारतीय साहित्य में पार्थियन को पहलव के नाम से पुकारा गया है। भारत में पार्थियन राजवंश का संस्थापक माउस था। पार्थियन राजवंश का सबसे प्रसिद्ध शासक गोंदोफर्निस था। अब अगला प्रश्न है, किस कुषाण शासक ने सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएँ जारी की? तो इसका उत्तर है कनिष्क ने सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएँ जारी की थी।
कुषाण शासक कनिष्क ने सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएँ जारी की थी। भारत में सबसे पहले स्वर्ण मुद्रा हिंद यवन शासकों ने जारी किया था। भारत में सबसे अधिक शुद्ध सोने का सिक्का कुषाण काल में जारी किया गया था और भारत में सबसे अधिक सोने का सिक्का गुप्त काल में जारी किया गया था। कुषाण काल में ही सबसे अधिक संख्या में तांबे का सिक्का जारी किया गया था। अब अगला प्रश्न है, गांधार शैली की मूर्ति कला में बुद्ध के सारनाथ में हुए प्रथम धर्मोपदेश से संबंध प्रवचन मुद्रा का नाम क्या है? तो इसका उत्तर है धर्मचक्र। गांधार शैली की मूर्ति कला में बुद्ध के सारनाथ में हुए प्रथम धर्मोपदेश से संबद्ध प्रवचन मुद्रा का नाम है धर्मचक्र। महात्मा बुद्ध की मूर्ति गंधार कला के अंतर्गत बनाया गया था। इसमें काले रंग के पत्थर का प्रयोग किया गया था तो वहीं मथुरा कला के अंतर्गत लाल रंग के पत्थर का प्रयोग किया गया था। गंधार कला में बनी महात्मा बुद्ध का चेहरा यूनानी देवता अपोलो से मिलता है। गंधार कला को हम इंडो यूनानी कला के नाम से भी जानते हैं। अब अगला प्रश्न है, किस पश्चिमी विद्वान ने रोम से भारत में सोने का निर्गमन पर दुख प्रकट किया है? तो इसका उत्तर है सी, प्लिनी ने। इसके बारे में हम लोगों ने ऊपर पढ़ा है। तो आइए चलते हैं अब अगले प्रश्न पर। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत व रोम के मध्य व्यापार के प्रमाण मिलते हैं? तो इसका उत्तर है ए, अरिका मेडू। अरका मेडू में से भारत व रोम के मध्य व्यापार के प्रमाण प्राप्त हुए हैं। Periplus of the Erythraean Sea का लेखक कौन है, यह पता नहीं लगाया जा सका है। इस पुस्तक में अरिका मेडू को पेडोक नाम से संबोधित किया गया है। रोम का संपन्न वर्ग भारत के मसाले, रत्न, वस्त्र एवं मनोरंजक पशु पक्षी जैसे तोता, मोर, लंगूर आदि को बहुत चाहता था। अब अगला प्रश्न है, किस कुषाण शासक के सिक्कों पर सबसे अधिक संख्या में हिंदू देवी देवता का अंकन किया है? तो इसका उत्तर है विम कदफिशेष।
विम कदफिसेस कुषाण वंश का शासक था। इसके सिक्के पर सबसे अधिक संख्या में हिंदू देवी देवताओं का अंकन मिलता है। विम कदफिसेस के सिक्कों पर शिव, नंदी एवं त्रिशूल की आकृति मिलती है। यह शैव धर्म को मानने वाला था। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? अर्थात गलत को आपको छांटना है, तो कौन सा गलत है? तो ऑप्शन बी, अर्थात सघन नक्काशी, अलंकृत सजावट तथा जटिल प्रतीकात्मकता गांधार मूर्तिकला की मुख्य विशेषताएं नहीं थी। गांधार कला में महात्मा बुद्ध की जो भी मूर्ति बनी उसमें काले रंग के पत्थर का प्रयोग किया गया था। गांधार कला में महात्मा बुद्ध का चेहरा यूनानी देवता अपोलो से मिलता है। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक कनिष्क के दरबार से संबंध नहीं था? तो कौन नहीं था? तो इसका उत्तर है डी, पतंजलि। अश्वघोष, चरक एवं नागार्जुन जैसे विद्वान कनिष्क के दरबार में रहते थे, तो वही पतंजलि जैसे विद्वान शुंग वंश के संस्थापक पुष्यमित्र शुंग के समकालीन थे। अश्वघोष की तुलना मिल्टन, गैटे एवं कांट जैसे विद्वान से की जाती है, तो वहीं नागार्जुन की तुलना महान वैज्ञानिक आइंस्टीन से की जाती है। चरक आयुर्वेद का बहुत बड़ा चिकित्सक था। इन्होंने चरक संहिता जैसी पुस्तक की रचना की थी। अब अगला प्रश्न है, शक विजेता किसे जाना जाता है? तो इसका उत्तर है चंद्रगुप्त द्वितीय को। शक विजेता चंद्रगुप्त द्वितीय को माना जाता है। चंद्रगुप्त द्वितीय ने पश्चिम के शक राजा रुद्र सिंह तृतीय को पराजित करके उपलक्ष्य में विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी तथा सिंह विक्रम प्रकार का सिक्का चलाया था। चंद्रगुप्त द्वितीय गुप्त वंश का शासक था। अब अगला प्रश्न है, येन काओ चेन को साधारणतः किस नाम से जाना जाता? तो इसका उत्तर है कदफिसेज द्वितीय के नाम से। येन काओ चेन को साधारणतः कदफिसेज द्वितीय के नाम से जाना जाता है। यह कुषाण वंश का शासक था। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस बंदरगाह को Periplus of the Erythraean Sea का लेखक पैडोक के रूप में जाना जाता था? तो इसका उत्तर है अरिक मेडू को। Periplus of the Erythraean Sea का लेखक कौन था यह पता नहीं चलता है। इस पुस्तक में अरिकामेडु का उल्लेख पैराडॉक्स के नाम से हुआ है। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से रोम को क्या निर्यात नहीं किया जाता था? तो इसका उत्तर है सी, मदिरा। रोम के साथ निर्यात वस्त्र, हाथी दांत एवं काली मिर्च का किया जाता था, जबकि मदिरा का नहीं। अब अगला प्रश्न है, कनिष्क किस वर्ष में राज सिंहासन पर आरूढ़ हुआ? तो इसका उत्तर है अठहत्तर ईस्वी में। कनिष्क अठहत्तर ईस्वी में राज सिंहासन पर आरूढ़ हुआ था। कनिष्क कुषाण वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक था। इसने गद्दी पर बैठने के उपलक्ष्य में जो संवत चलाया था उसे हम शक संवत के नाम से जानते हैं। शक संवत का समय माना जाता है अठहत्तर ईस्वी। कनिष्क की दो राजधानियां थी, पहला मथुरा और दूसरा पेशावर। पेशावर को ही हम पुरुषपुर के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर कनिष्क ने संघाराम नामक एक बौद्ध विहार का निर्माण कराया था। अब अगला प्रश्न है, गंधार मूर्तिकला की सर्वोत्तम कृतियाँ कब प्रकट हुई? तो इसका उत्तर है कुषाण काल में। गंधार मूर्तिकला की सर्वोत्तम कृतियाँ कुषाण काल में प्रकट हुई थी। गंधार कला को हम इंडो यूनानी कला के नाम से भी जानते हैं। गंधार कला को हम सॉरी गांधार कला में महात्मा बुद्ध का चेहरा यूनानी देवता अपोलो से मिलता है। गांधार कला में महात्मा बुद्ध के मूर्ति के निर्माण में काले रंग के पत्थर का प्रयोग किया जाता था। अब अगला प्रश्न है, महामस्तक अभिषेक एक महान धार्मिक घटना निम्नलिखित में से किस देवता के लिए है? तो इसका उत्तर है बाहुबली के लिए। महामस्तक अभिषेक एक महान धार्मिक घटना बाहुबली देवता के लिए है। अब अगला प्रश्न है, चित्रों में पतलून जैसी पोशाक पहने हुए दिखाया जाने वाला प्रथम भारतीय शासक कौन था? तो इसका उत्तर है कनिष्क।
चित्रों में पतलून जैसी पोशाक पहने हुए दिखाया जाने वाला प्रथम भारतीय शासक कनिष्क था। कनिष्क के तांबे के सिक्कों पर उसे बलि वेदी पर बलिदान करते हुए दर्शाया गया है। कनिष्क के सोने के सिक्के रोम के सिक्कों से काफ़ी कुछ मिलते थे। अब अगला प्रश्न है, गंधार कला मिश्रित थी तो गांधार कला मूर्ति कलाओं की भारतीय और यूनानी शैलियों का मिश्रण था। गांधार कला मिश्रित थी मूर्ति कलाओं की भारतीय और यूनानी शैलियों का। इस कला में महात्मा बुद्ध की मूर्ति के निर्माण में काले रंग के पत्थर का प्रयोग किया जाता था। अब अगला प्रश्न है, मथुरा की शिल्प कला के लिए किस पत्थर का प्रयोग होता है? तो मथुरा की शिल्प कला के लिए लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग होता है। मथुरा की शिल्प कला के लिए लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग होता है। मथुरा कला पूरी तरह से भारतीय कला है। इसी कला के तहत सर्वप्रथम महात्मा बुद्ध की मूर्ति बननी प्रारंभ हुई थी। अब अगला प्रश्न है, ईसा की आरंभिक शताब्दियों में निम्नलिखित में से किसने भारत के सामुद्रिक व्यापार में नया योगदान किया? तो किसने? तो इसका उत्तर है मानसूनी हवाओं का ज्ञान। छियालीस से सैंतालीस ईस्वी के आसपास हिप्पालस नामक एक यूनानी नाविक ने मानसूनी हवाओं का पता लगा लिया था। इससे अरब सागर से होकर मध्य सागरीय क्षेत्रों में जहाज़ों का आना जाना संभव हो गया था और भारत तथा पश्चिम एशिया के बंदरगाहों की दूरी कम हो गई थी। अब अगला प्रश्न है, चरक संहिता चिकित्सा की किस शाखा से संबंधित है? तो चरक संहिता चिकित्सा की आयुर्वेद शाखा से संबंधित है। इन्होंने चरक संहिता जैसी पुस्तक की रचना की है। इस पुस्तक का संबंध आयुर्वेद से है। अब अगला प्रश्न है, गंधार कला किन दो कलाओं का संयोजन है? तो गंधार कला हिंद यूनानी कलाओं का संयोजन है। गंधार कला हिंद यूनानी कलाओं का संयोजन है। गंधार कला को हम हिंद यूनानी कला के नाम से भी जानते हैं। गंधार कला में महात्मा बुद्ध की जो भी मूर्ति बनी, उनमें महात्मा बुद्ध का चेहरा यूनानी देवता अपोलो से मिलता है। गंधार कला में महात्मा बुद्ध के मूर्ति के निर्माण में काले रंग के पत्थर का प्रयोग किया जाता था। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन कनिष्क के राजवैद्य थे? तो इसका उत्तर है चरक।
कनिष्क का राजवैद्य चरक था। चरक आयुर्वेद का बहुत बड़ा ज्ञाता और चिकित्सक था। इन्होंने चरक संहिता जैसी पुस्तक की रचना की थी, जिसका संबंध आयुर्वेद से था। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। और कुछ भी प्रश्न बचा हुआ है, उन सारे प्रश्नों को हम लोग अगले पार्ट में देखेंगे। तो आशा करता हूँ आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। फिर मिलते हैं इसके अगले पार्ट के साथ। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।